हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम आपको दिखाने वाले हैं pulsar N S one twenty five का फुल रिव्यू। तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में। जो new N S one twenty five bike है उसका रिव्यू करने वाले हैं, तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल पर सेट करें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये pulsar N S one twenty five कितना इसमें चेंज हुआ है, क्या अपडेट है, आपको सारी जानकारी देने वाले हैं इस वीडियो में। तो प्लीज़ लास्ट तक हमारे इस चैनल पर ज़रूर बने रहिए। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं फ्रंट में इसका जो वाइज़र है, कितना डिज़ाइन है इसमें देख सकते हैं। साइड में आइस तरह दिखेंगे आपको और इसमें यहाँ पे बजाज का लोगो मिल जाएगा और ये आपकी हेडलाइट, एलईडी हेडलाइट आपको मिलते हैं। ये आपका नंबर प्लेट का प्लेस मिलता है। ये आपका हो जाता है इंडिकेटर, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे इसका जो फ्रंट मडगार्ड है मैट कलर का, और ये साइड में आपको रिस्पेक्टर मिलता है। और ये इसमें आप देखते हैं डिस डिस्क ब्रेक जो है 240 एम एम का इसमें आपको फ्रंट डिस्क ब्रेक मिल जाता है। और ये एम आर एफ का टायर मिलता है इसमें, जो अस्सी सौ सत्रह का इसमें आपको फ्रंट में मिलेगा। और आप देख सकते हैं इसमें लेफ़्ट राइट में भी रिफ्लेक्टर लगा हुआ है और दोनों साइड आपको मिलेंगे। ये देखिए एम आर एफ जो काफ़ी अच्छा टायर है इसमें एम आर एफ का। तो अब बाकी आपको दिखा दें, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है अस्सी सौ सत्रह। और ये देखिए इसमें मीटर जो आपको मिल जाता है, analogue plus digital console meter मिलता है, आप देख सकते हैं। ये आपका देखिए यहाँ पे बजाज का लोगो भी दिखाई देता है। ये आपका फ्यूल का ऑन ऑफ करने पर दिखाई देता है। ये आपका टाइम वगैरह सेट करने के लिए यहाँ पे मिल जाता है। ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसमें जो digital meter plus analogue meter दोनों अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे आपको इसका कट बटन मिलेगा, ये आपका सेल्फ बटन हो गया। इसका टैंक आप देख सकते हैं काफ़ी काफ़ी ज़्यादा डिजाइन और ग्राफिक्स साथ भी फ्यूल टैंक आपको काफ़ी स्टाइलिश लगता है। आप देख सकते हैं इसमें रबर वगैरह आगे सेट यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे आपको ई ट्वेंटी लिखा हुआ मिल जाता है, आप देख सकते हैं इसके फ्यूल टैंक में। और यहाँ पे आप देखेंगे ये ग्राफिक्स है, यहाँ पे देखिए ये फ्यूल इंजेक्शन इंजन आपको इसमें मिलता है। और आप देख सकते हैं कितना कवर्ड है ये इंजन आपको। यहाँ पे भी देखिए इंजन में एन एस वन ट्वेंटी फाइव और बजाज का लोगो यहाँ पे मिलता है। ये देखिए पहला गियर नीचे को आपको इसमें लगेगा, बाकी सारे गियर आपको ऊपर को इसमें लगने वाले हैं।
तो काफ़ी पावरफुल ये बाइक होने वाली है। इसमें नीचे साइड सेंसर भी आपको मिलता है और ये देखिए आपको फुटरेस्ट, बैक फुटरेस्ट आप देख सकते हैं, इस पर पैर रखने के लिए आपको ये मिल जाता है। और ये देखिए इसका जो चैन कवर है, इसमें हाफ कवर आपको दिया गया है N S one twenty five में, ये आधा आपको खुला हुआ मिलेगा। और यहाँ पे देखिए इसका जो बैक पैनल यहाँ पे लिखा है N S one twenty five का डिज़ाइन। और ये आपको ग्रैब हैंडल मिलता है स्प्लिट डिज़ाइन में। और ये देखिए इसकी बैक लाइट काफ़ी डिजाइंड है ये, कि काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे आपको मिलेगा नंबर प्लेट लाइट जलेगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे बल्ब लगी हुई है, एलईडी बल्ब छोटी सी। तो यहाँ पे नंबर प्लेट्स होगा। ये रिफ्लेक्टर आप देख सकते हैं। ये इसका बैक मडगार्ड आप देखिए, इसका डिज़ाइन आप काफ़ी अलग है, ये आप देखिए। और आप देख सकते हैं ओवरऑल बाइक ये काफ़ी ज़्यादा डिजाइंड है और काफ़ी स्टाइलिश बाइक ये दिखती है आपको N S one twenty five. ये देखिए आपका इसका ब्रेक बैक में। यहाँ पे देखेंगे नीचे का इंजन का जो शो होता है काफ़ी इसमें, लेकिन छोटा है, बाकी नॉर्मल 125 में एक शो काफ़ी बड़ा दिया जाता है। तो, तो दोस्तों आपको अब ex showroom on road price बाकी फीचर्स के बारे में बता देते हैं। तो दोस्तों ये आपको 124.45 सीसी का इसमें जो इंजन आपको मिल जाता है, तो ये अधिकतम 11.8 bhp मतलब 8500 RPM है। अधिकतम जो टार्क जनरेट करता है वो 11 7000 RPM पे। Mileage आपको इसमें कम से कम 49 किलोमीटर प्रति घंटा संभव है कि इतना Mileage आपको दे सकती है। इसकी जो टॉप स्पीड आपको मिल जाती है वो लगभग एक, एक सौ तीन किलोमीटर की है। और आपको इसमें पीछे जो सस्पेंशन दिया होता है वो मोनोस्कोप है, सिंगल आपको दिखेगा सस्पेंशन। और पीछे पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलता है और आप सीट देख सकते हैं। इसमें आ, सीट जो है काफ़ी आठ सौ दस एम एम की सीट मिलती है, काफ़ी लंबी सीट आपको दिख जाती है। और आपको इसमें बता दें फ्यूल टैंक जो है वो लगभग बारह लीटर को आपको मिल जाता है। और इसका जो वेट आपको बता दें कर लगभग एक सौ चौवालीस के जी का वेट मिलता है। और ये बाइक आपको से सिंगल वेरिएंट में मिलती है, आपको इसमें चार कलर आपको लगभग देखने को मिल जाएंगे। और आपको बता दें कि इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है एक लाख चार हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये लगभग है। और जो On Road price आपको ये मिलती है बाइक वो हर स्टेट में थोड़ा सा अलग होता है। जैसे एक लाख बाईस हज़ार एक सौ अट्ठावन रुपये से शुरू है और एक लाख सत्ताईस हज़ार रुपये तक आपको ये बाइक इसके अंदर ही आपको ये बाइक मिलने वाली है। तो thank you friends हमारे इस वीडियो में बने रहने तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।